हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? Hope everyone is fine. Welcome back in my channel with be perfect with Nisha. ये है आज का मेरा makeup look. होप आप सब लोगों को भी अच्छा लगेगा। कमेंट डाउन कि आपको भी कैसा लगा। या एंड अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो subscribe my channel and hit the bell icon for never miss any update. तो सबसे पहले हम फेस को थोड़ा मॉइस्चराइज करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ एन वाई बे का सीरम है, ये मिल्क ब्रेड सीरम है, बहुत ही अच्छा सीरम, हाइड्रेट करता है आपके फेस को बहुत ही। एंड नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी प्राइमर। एंड आप सनस्क्रीन भी यूज़ कर सकते हो अगर आप डे टाइम मेकअप कर रहे हो तो, अदरवाइज़ आप ये प्राइमर यूज़ कर लो। सनस्क्रीन क्या होगा, अगर डे टाइम आप यूज़ करोगे ना तो सन रेज जो है आपको प्रोटेक्ट मिलेगा। एंड ये लैक्मे का सनस्क्रीन बहुत ही अच्छा है, थोड़ा सा वाइटिश लुक देता है लगाने के बाद। प्राइमर लगाने के बाद यहाँ पे मैं कंसीलर यूज़ कर रही हूँ आईलिड पे। तो फर्स्ट हम जो है आई मेकअप करेंगे, देन फेस मेकअप करेंगे। जो आपका हर एक पार्ट जो है, मतलब आप फेस का, आप आई मेकअप करो, आपके ब्रोस, आपके लिप्स कलर, आपका फेस मेकअप, हर एक जो चीज़ है आपके मेकअप पे बहुत ही ज़्यादा डिपेंड करता है, बहुत ही इम्पोर्टेंट भी है। सो, थोड़ा सा मैं आ, सेट कर ले रही हूँ लूज़ पाउडर के हेल्प से। अंडर आइज़ पे भी थोड़ा ज़्यादा मैं लूज़ पाउडर यूज़ करूँगी बिकॉज़ जो भी अगर फॉल आउट ऐसा कुछ हो तो आप जब हम रिमूव करें ना इजीली रिमूव हो जाए, इसीलिए। नाउ मैंने थोड़ा फ्लफ़ी ब्रश लिया है एंड जैकलिन हिल वाले पैलेट से। यहाँ पे पहले तो मैं क्रीज शेड लूँगी, जो क्रीज को हम बिल्डअप करेंगे। आप देख सकते हो ये वाला शेड ये मैंने लिया है। सबसे पहले तो हम जहाँ पे अपने क्रीज है, जहाँ पे आई आप क्लोज या ओपन करते हो तो जो लाइन आती है ना देख या उसको हम बोलते हैं क्रीज। सो क्रीज के थोड़ा सा ऊपर एंड क्रीज में हम थोड़ा सा थोड़ा सा क्रीज बिल्डअप करेंगे, जिससे हम जो भी मेकअप करते हैं ना, मतलब आई शेडो यूज़ करेंगे, वो ऐसा लगेगा जैसे ट्रांजेक्शन है या ब्लेंडिंग जो है या लुक जो है बहुत ही अच्छा दिखेगा। तो यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ, आप देख सकते हो ब्राउन शेड ले रही हूँ, एक टाइप का ब्राउनिश एंड आप रेडिश शेड में बोल सकते हो वैसा। एंड एंगल ब्रश के हेल्प से अगर आप लगाओगे ना तो आपको सेलो टेप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी एंगल के लिए, या फिर आप बिगनर्स हो तो भी बहुत ही अच्छा है। नाउ अभी क्या करूँ, एंगल ब्रश के हेल्प से साथ ही साथ मैं थोड़ा थोड़ा अमाउंट ऑफ आई शेडो लेके मैं अप्लाई कर रही हूँ। एंड जो विंग हमने क्रिएट किया है ना वो भी इजीली विंग क्रिएट होता है। तो भी आपको तो भी डिफ़िकल्ट लगता है बिगनर्स के लिए तो आप सेलो टेप जो है वो यूज़ कर सकते हो। नाउ यहाँ पे थोड़ा सा मैं रेडिश में जा रही हूँ, रेड मैरून शेड जो होता है ना उसमें।
जैसे कि आप देख सकते हो, थोड़ा सा ब्राउनिश लिया था, देन मैंने थोड़ा सा रेडिश शेड लिया। धीरे धीरे आपको ब्लेंडिंग करना है। आई जो आई मेकअप होता है ना, बहुत ही मेन होता है आपको लुक चेंजिंग करने के लिए, राइट। तो उसके लिए एकदम धीरे धीरे करना होता है आपको। इस makeup look में ज़्यादा कुछ आई मेकअप मैंने इतना हैवी नहीं रखा है, लेकिन लुक जो है बहुत ही अच्छा लगेगा, बट ये ड्रॉ करने में बहुत ही ईजी है। नाउ इनर कॉर्नर पे मैंने अपने फिंगर टिप की हेल्प से ही आप देख सकते हो वो वैसे मैंने अप्लाई कर दिया है and that's it. Second eye पे भी हो चुका है मेरा। नाउ मैं फेस मेकअप पे ले चलते हैं। तो यहाँ पे मैं शुगर का फाउंडेशन ले रही हूँ, ये लिक्विड बेस सीरम फाउंडेशन है। जो फाउंडेशन जो है वो इजीली ब्लेंड होता है। ये इन द शेड फिफ्टी है मेरे स्किन टोन के हिसाब से। अगर आपका मेरा स्किन टोन है तो इस शेड पे आप जा सकते हो। फिफ्टी मोचा शेड है, आपको शुगर ऐप या वेबसाइट पे आपको ये मिल जाएगा। ना स्पंज जो है वो आपको वेट कर लेना है एंड स्क्वीज आउट कर लेना है एंड ब्लेंड कर लेना। आप देख सकते हो कितने अच्छे से ब्लेंड हो जाता है। This is my favourite foundation. Now brows के ऊपर हम चलते हैं तो ब्राउज़ को पहले तो हम कोम कर लेंगे अच्छे से, थोड़ा डिफाइन दे देंगे अपनी शेप में। मेरा एक जो आईब्रो है उसका शेप जो है बहुत ही अच्छे से ड्रॉ हो जाता है, दूसरा का थोड़ा सा मेरा आईब्रो जो है वो शेप में नहीं, मतलब लाइक कैसे गोल टाइप है, राइट। तो फिर उसको हम ड्रॉ करते हैं ना तो वैसे में हम उसको कवर कर सकते हैं। अगर एंगल ब्रश से आप ड्रॉ करते हो तो मुझे एक्चुअली आई शेडो ये जो है इसमें से ही मैं ब्लैक शेड लेती हूँ एंड यही ड्रॉ करती हूँ। मुझे इसी से बहुत ही कंफर्टेबल लगता है, मोर देन पेंसिल से हम ऐसे आईब्रो पेन से ड्रॉ करते हैं ना उससे। ना फिर से मैंने ये स्विस ब्यूटी का कंसीलर लिया है एंड थोड़ा सा अपने जो ब्राउज मैंने ड्रॉ किया उसको थोड़ा सा ज़्यादा इन्हेंस करने के लिए, ज़्यादा शार्प दिखने के लिए वो ब्राउज के ऊपर भी कंसीलर अप्लाई किया है एंड जहाँ जहाँ आपका हाईलाइटिंग एरिया है वहाँ पे भी मैंने कंसीलर लगाया है। जैसे आप देख सकते हो, आपको एकदम आराम से बैठ के ऑलमोस्ट आपका one hour and one and half hour तो इजीली आपका ले लेगा ये makeup look करने में। वीडियोस में क्या होता है, one and one and half an hour अगर video अपलोड करें ना तो नहीं हो पाए, राइट। एंड अगर वो ब्राउज़ के ऊपर आपको स्पंज से ब्लेंड नहीं होता ना, आप जो ब्रश होता है स्मॉल ब्रश या एंगल ब्रश बोलते हैं या फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से भी आप ब्लेंड कर सकते हो। ना मैं थोड़ा सा सेटिंग स्प्रे यूज़ कर रही हूँ ताकि थोड़ा सेट हो जाए अगर आपको बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग रखना है। ना एवर ब्यूटी का यहाँ पे मैं लिपस्टिक ले रही हूँ। अगर आपको लिप लाइनर की ज़रूरत है तो आप पहले लिप लाइनर से फिर कर सकते हो ध्यान लिपस्टिक अप्लाई कर सकते हो। uh, मुझे ऐसे ही थोड़ा कंफर्टेबल लगता है that's why in future में ज़रूर ट्राई करूँगी मैं लिप लाइनर। ना यहाँ पे थर्टी सिक्स आवर्स का ये जो आईलाइनर है आपको इजीली मार्केट में भी मिल जाएगा एंड ऑनलाइन में भी बहुत ही ज़्यादा आपको नहीं लगेगा, ये मिल जाएगा इजीली। तो मैं अभी आईलाइनर ड्रॉ कर ले रही हूँ कुछ इस तरीके से, बहुत ही थिक भी नहीं, बहुत ही थिन भी नहीं, या एंड दैट्स फॉर इट. देख सकती हो राइट, बिना आईलाइनर या काजल के आपका आई लुक जो है वो अधूरा ही रहता है। एंड क्या कर रही हूँ अभी, काजल अप्लाई नहीं कर रही हूँ, उसकी जगह सेम जो आईलाइनर यूज़ किया था ना वही मैं अप्लाई कर रही हूँ। थोड़ा सा केयरफुल लेना अगर आप बिगनर्स हो तो, क्योंकि आँख में चला ना जाए इसीलिए। जैसे लोअर लाइन आप देख रहे हो ना, जैसे जस्ट लोअर लाइन पे ही आपको अप्लाई करना है। ना देख सकते हो जैसे लग रहा है ना काजल अप्लाई किया है या ना मैं ब्लश यूज़ कर रही हूँ। ब्लश भी मैं जो आई शेडो पैलेट है उसी में से मैं यूज़ यूज़ करती हूँ, मोस्टली इसी में से मैं यूज़ करती हूँ बिकॉज़ जो बोलते हैं ना अफोर्डेबल या जुगाड़ू <laughs> या मतलब काम हो जा रहा है इससे तो हम क्यों ना इसी से काम कर ले, राइट। या अगर आप मेरे चैनल पर हो मेक श्योर कि आप सब्सक्राइब कर लो। <laughs> video कमेंट्स में भी बताना कि आपको ये लुक एंड ट्रिक्स कैसे लगे। कॉन्टोरिंग में से ब्राउन शेड लेके आप कॉन्टोरिंग कर सकते हो, बट सिमरी शेड या ग्लिटरी शेड मत लेना, जस्ट मैट जो शेड है वो शेड लेके आप कॉन्टोर भी कर सकते हो। मतलब आई शेडो हम देखे जाए ना तो थ्री इन वन आपका हो जाता है eye shadow. Now this is my final look. Hope आप लोगों को अच्छा लगा है, कैसा लगा मुझे कमेंट डाउन ज़रूर बताना। And this is my outfit of the day. Hope आप लोगों को भी अच्छा लगे। एंड साथ ही साथ ट्रेडिशनल के साथ ही साथ ये थोड़ा ट्रेंडी एंड है। Hope <laughs> this is my bloopers. मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।